असामाजिक तत्वों ने खेत में लगे लहलहाती मकई की पौधे को काट किया नष्ट, पीड़ित किसान ने थाना में आवेदन देकर लगाई न्याय की गुहार। simribakhtiyarpur अनुमंडल क्षेत्र के बख्तियारपुर थाना अंतर्गत तरियामा पंचायत के तुर्की बहियार में एक किसान के खेत में लगी मकई की लहलहाती पौधे को कुछ अज्ञात असामाजिक तत्वों ने काट नष्ट कर दिया। पीड़ित किसान ने बख्तियारपुर थाना को लिखित आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है। पीड़ित किसान तुर्की गांव के वार्ड नंबर एक निवासी प्रकाश सिंह ने बताया कि शुक्रवार को वो अपने डेढ़ बीघा खेत में लगे मकई की फसल को पटवन कर वापस घर लौट गया। सुबह जब खेत देखने गए तो देखा कि करीब दस कट्ठा में लगी मकई के पौधा को जड़ से काट गिरा दिया गया है। आसपास पता किया तो कुछ भी जानकारी नहीं मिली। उन्होंने बताया कि उसको किसी से दुश्मनी भी नहीं है, ऐसे में इस कदर लहलहाती फसल के पौधे को काट दिया गया है, वह तो बर्बाद हो गया है। फसल देख किसान मूर्छित होते हुए कहा कि ऐसा किसी को नहीं करना चाहिए। किसान फसल को पुत्र की तरह पालता है। शाम तक फसल में पानी देकर हर्षित होकर लौटे थे, आज इस कदर नजारा देख कुछ नहीं समझ आ रहा है। किसान ने पुलिस से इस मामले में कठोर से कठोर कार्रवाई की मांग करते हुए कहा कि पुलिस ऐसे व्यक्ति को चिन्हित कर कार्रवाई करे ताकि दूसरे किसी के साथ इस तरह का अन्याय नहीं हो सके। इस संबंध में पुलिस मामले की छानबीन की बात कह रही है। simribakhtiyarpur से Brajesh Ki Baat के लिए ब्रजेश भारती की रिपोर्ट। अगर आपने अब तक Brajesh Ki Baat ऑनलाइन news चैनल को लाइक व सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर ले ताकि ताज़ा खबरों से रूबरू होते रहें। धन्यवाद।